Hi everyone, this is Anam, welcome to PhD Jobs and Admission. So आज का हमारा ये वीडियो एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है because आज के इस वीडियो में मैंने आपके साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर करी हूँ related to your Bharati Vidyapeeth deemed university. So मैं आपको बता दूं, Bharati Vidyapeeth Deemed University जो कि पुणे में सिचुएटेड है, इस यूनिवर्सिटी ने अपने पीएचडी प्रोग्राम से रिलेटेड कुछ नोटिफिकेशन जारी कर रखी है। सो, उन नोटिफिकेशंस को मैं आपके साथ इस वीडियो में डिटेल में एक्सप्लेन करने वाली हूँ कि आपको इस यूनिवर्सिटी में पीएचडी प्रोग्राम में किस तरीके से एडमिशन मिलने वाला है, क्या प्रोसीजर होने वाला है, किस तरीके से आपको सारा प्रोसेस करना है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होने वाला है, ये सारी चीज़ें मैं आपके साथ इस वीडियो में डिस्कस करने वाली हूँ। सो आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देख लीजिएगा। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि मैं अपने चैनल पर डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटी से जो पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाए जाते हैं, सो उनके लिए कैंडिडेट्स को प्रिपेयर करवाती हूँ। सो मेक श्योर कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि सारे वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। जैसे कि आप देख रहे हो, ये Official Website है Bharati Vidyapeeth Deemed University की और ये ऑफिशियल लिंक है। सो इस लिंक को मैंने आपके साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी शेयर कर रखा है, जिससे कि आप वन क्लिक में ही इस पेज को एक्सेस कर सकते हो। सो इसी पेज पर आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है एंड then यहाँ पर आप देख रहे हो पीएचडी एंट्रेंस टेस्ट 2022, जिसमें यहाँ पर आपको फर्स्ट लिंक पर क्लिक करना है, इंफॉर्मेशन ब्राउजर। सो फर्स्ट लिंक पर क्लिक करने के बाद आपकी स्क्रीन पर कुछ इस टाइप का PDF ओपन हो जाएगा, इस टाइप का प्रोस्पेक्टस ओपन हो जाएगा जिसमें 24 पेजेस है। ओके, सो फर्स्ट पेज पे ही इन्होंने अपना स्केड्यूल बता रखा है कि किस तरीके से पीएचडी प्रोग्राम का स्केड्यूल होने वाला है। सो, याद रखिए, आपके जो पीएचडी प्रोग्राम के लिए आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करना होता है। सो एप्लीकेशन फॉर्म को लास्ट आपको इलेवेंथ अप्रैल 2022 तक फिल कर देना है। बहुत इंपॉर्टेंट है, लास्ट डेट इलेवेंथ अप्रैल है, यानी यहाँ आपसे आपके पास इलेवन टू ट्वेल्व डेज है, तो आपको जल्द से जल्द आपके एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप करना है। Then उसके बाद उन्होंने बताया आपका कॉमन एंट्रेंस टेस्ट कब होने वाला है। सो पीएचडी प्रोग्राम के लिए आपको एंट्रेंस टेस्ट देना होता है और वो एंट्रेंस टेस्ट आपका ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल 2022 को कंडक्ट करवाया जाएगा। विद टाइमिंग भी इन्होंने यहाँ पर आपको बता रखा है, 11 से 2 पीएम तक आपका एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। Then place आपकी कहाँ कहाँ एंट्रेंस टेस्ट हेल्ड कराया जाएगा। सो याद रखिएगा पुणे, न्यू दिल्ली, नवी मुंबई एंड सांगली। सो ये सारे सेंटर्स पर आपका एंट्रेंस एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाएगा। Then आपका एंट्रेंस एग्जामिनेशन का रिजल्ट जो है फोर्टीन्थ मई 2022 को डिक्लेयर होगा। Then interview, interview आपका twenty third, twenty fourth, twenty fifth मई 2022 को इंटरव्यू कंडक्ट करवाया जाएगा। Then merit list आपकी फोर्थ जून 2022 को रिलीज होंगी, ये फाइनल आपकी मेरिट लिस्ट होंगे। Then आपका एडमिशन कंफर्म फोर्टीन्थ जून 2022 को होगा। Then आपका पीएचडी कोर्स स्टार्ट हो जाएगा फर्स्ट जुलाई 2022 से एंड यहाँ पर आपके जो पीएचडी कोर्स है उसका जो एग्जामिनेशन होगा ये फोर्थ जनवरी 2023 को आपका एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाएगा। ये टेंटेटिव डेट है, फिक्स नहीं है, इसमें कुछ चेंजेस भी हो सकते हैं। अब आप जब एप्लीकेशन फॉर्म फिल करोगे तो उसकी फी आपको देखना है। सो फी याद रखिएगा 2500 है नॉन रिफंडेबल है, यानी जो जो candidates application form fill up करेंगे उनके लिए 2500 फी होने वाली है, आपको रिफंड नहीं कराया जाएगा फिर से, यानी अगर आपको फिर से पैसे चाहिए तो आपको रिटर्न नहीं कराया जाएगा। अब यहाँ पर उन्होंने बताया जो एग्जेम्प्टेड कैटेगरीज में स्टूडेंट बिलोंग करते हैं उनको एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करना है और उनके लिए जो फी होगी ये 1500 होगी, ये भी नॉन रिफंडेबल होगी। ओके, अब यहाँ पर उन्होंने सेंटर्स के जो एड्रेस है प्रॉपर एड्रेस भी लिख दिया है, एड्रेस भी बता दिया, आप यहाँ से एक बार देख लीजिएगा। अब यहाँ पर इन्होंने इनका जो यूनिवर्सिटी से रिलेटेड जो इंफॉर्मेशन है, इनकी यूनिवर्सिटी कैसे डेवलप हुई, किस तरीके से और कैसे कैसे प्रोग्राम्स होते हैं इन यूनिवर्सिटी में, वो सारी डिटेल में इन्होंने बताया है। तो आपको डायरेक्टली पेज नंबर 16 पर आना है। पेज नंबर 16 पर इन्होंने एलिजिबिलिटी बताया है, यानी आपको एलिजिबिलिटी मतलब किस बेसिस पर आपको इस यूनिवर्सिटी के एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप करना है। सो याद रखिएगा आपके पास मास्टर्स डिग्री होनी चाहिए और मास्टर्स डिग्री में मिनिमम 55% मार्क्स होने चाहिए। और अगर आप S C S T categories में बिलोंग करते हो तो यहाँ पर आपको 5% का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। सो यहाँ पर आपके मिनिमम 50% मार्क्स होने चाहिए, तभी आप इस यूनिवर्सिटी के एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। अब हमने एग्जामिनेशन डेट देख लिया, इंपॉर्टेंट डेट्स देख लिया, एलिजिबिलिटी देख लिया। अब हम देखेंगे कि एग्जाम का आपका पैटर्न किस तरीके से होने वाला है। सो यहाँ पर आपको पेज नंबर सेवनटीन पर उन्होंने बताया आपका प्रोसीजर फॉर एडमिशन। तो आपका एडमिशन का प्रोसीजर, आपका जो एंट्रेंस टेस्ट होगा उसका पैटर्न किस तरीके से होने वाला है। सो याद रखिए पीएचडी में एडमिशन लेने के लिए आपको एंट्रेंस टेस्ट देना होता है जो कि हर एक स्टूडेंट के लिए कॉमन होता है। तो यहाँ पर उन्होंने बताया है आपका जो पेपर होगा PhD Entrance Examination का, ये दो सेक्शंस में डिवाइड करा जाएगा, सेक्शन 1 एंड सेक्शन 2। तो सेक्शन 1 जो होगा आपका ये Research Methodology पर बेस्ड होगा, जिसमें 50 मार्क्स होगा, यानी 50 मल्टीपल चॉइस ऑफ क्वेश्चंस होंगे। एंड सेक्शन बी आपका सब्जेक्ट से स्पेसिफिक होगा, इसमें भी 50 मार्क्स के MCQs होंगे, आपको 50 मल्टीपल चॉइस ऑफ क्वेश्चंस होंगे। और यहाँ पर इन्होंने बता रखा है कि इस एग्जाम को क्वालिफाइड करने के लिए आपको मिनिमम 50% मार्क्स स्कोर करने हैं। और इन्होंने यहाँ पर ये भी बता रखा है कि आपका जो एंट्रेंस टेस्ट होगा इसका सिलेबस इन्होंने यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर बता रखा है। सो हम डायरेक्टली यहाँ पर आ जाते हैं Official Website पर और देख रहे हैं आप last link syllabus for PhD entrance examination section 1 and section 2, इस लिंक पर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आपकी स्क्रीन पर कुछ इस टाइप का पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें इन्होंने यहाँ पर हर एक कोर्स से हर एक सब्जेक्ट का प्रॉपर इन्होंने सिलेबस बता रखा है। अब जैसे फॉर एग्जांपल फर्स्ट है सोशल वर्क, तो यहाँ पर मैं क्लिक करती हूँ, मुझे सेक्शन 1 का सिलेबस देखना है जो कि Research Methodology होता है और जो कि कॉमन होता है। यहाँ पर इन्होंने लिखा भी है the syllabus of Research Methodology will be common for all subject except law, यानी लॉ को छोड़कर बाकी जितने भी सब्जेक्ट है उनके लिए Research Methodology का जो सिलेबस है ये कॉमन होगा। अब सिलेबस में इन्होंने क्या क्या बता रखा है, इंट्रोडक्शन टू रिसर्च, जिसमें रिसर्च के कैरेक्टरिस्टिक्स आते हैं, मीनिंग आते हैं, sources of research, types of research, जिसमें हर एक type of research, descriptive, exploratory, fundamental, experiment, ये सारे आपके टाइप्स ऑफ रिसर्च आते हैं। Then sampling, data collection and analysis, then research report, किस तरीके से आप रिसर्च की रिपोर्ट प्रेजेंट करोगे, एथिक्स इन रिसर्च, रिसर्च में क्या राइट है, गुड क्वालिटीज क्या हो गए रिसर्चर के, ICT tool for research, okay, और वेब सर्च, यानी आ, आपके लिए जो आईसीटी है, जो नेट है, आपका जो कंप्यूटर है, वो किस तरीके से आपके लिए हेल्पफुल होता है रिसर्च में। सो, ये सिक्स यूनिट्स में आपका रिसर्च का सिलेबस कुछ इस तरीके से उन्होंने प्रोवाइड कर रखा है। सो, मैं आपको बता दूं कि आपकी प्रिपरेशंस के लिए हमने Research Methodology का कंप्लीट कोर्स लॉन्च करा है, जिसमें आपका जो Research Methodology का, आपके PhD Entrance Examination में Research Methodology का जो वेटेज होता है 50% वेटेज होता है, और आपको एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए भी मिनिमम मिनिमम आपको 50% मार्क्स स्कोर करने हैं। सो मैं आपको गारंटी देती हूँ, अगर आप हमारा ये Research Methodology का कोर्स फॉलो करते हो तो आप इजीली 50% मार्क्स स्कोर करते हो। सो Research Methodology में जैसे मैंने आपको सिलेबस बता रखा है, सिलेबस में आपके छह यूनिट्स में आपका सिलेबस डिवाइड कर रखा है। हर एक यूनिट के हर एक टॉपिक पर हमारे पास Video Lectures हैं। हर एक यूनिट के हर एक टॉपिक पर हमने नोट्स प्रोवाइड कर रखा है आपको। नोट्स बहुत सिंपल लैंग्वेज में है, आप एक बार अगर रीड करते हो तो आपको सारे चीजें अच्छी तरीके से समझ में आती है, आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाते हैं सिर्फ नोट्स को ही रीड करने में। उसी तरीके से टेन Full Syllabus mock test, हर एक टॉपिक के, हर एक यूनिट के हर एक टॉपिक पर हमने मॉक टेस्ट डिजाइन कर रखा है, जिसमें फोर्टी फिफ्टी क्वेश्चन है। आप इजीली इसको सॉल्व कर सकते हो, आपकी प्रैक्टिस होती रहती है, आपको पता चलता है आपके कौन से यूनिट आपका वीक है, कौन सा आपका टॉपिक वीक है। Okay, then final thousand plus practice MCQs PDF, इसमें हमने Research Methodology के थाउजेंड से भी ज्यादा हमने क्वेश्चंस कवर कर रखे हैं हमारे एक्सपीरियंस के बेसिस पर, जो हमें लगता है कि एग्जामिनर डाल सकते हैं, एग्जामिनर के जो फेवरेट क्वेश्चंस होते हैं, और हम different different PhD entrance examination जो होते हैं डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ के, उनके पेपर्स को हम एनालाइज करते हैं और वहां से हम क्वेश्चंस बनाते हैं आपके लिए। सो, इस तरीके से हम Research Methodology के लिए आपको प्रिपेयर करते हैं। सो, याद रखिएगा, हम सारी चीजें हमारे इस कोर्स में बताते हैं, सारी स्ट्रेटजीज बताते हैं, किस तरीके से आपको प्रिपेयर करना है, कितना टाइम लगाना है, कितना आपको फोकस रहना है, ये सारी चीजें हम आपको हमारे इस कोर्स में बताते हैं। अब कई स्टूडेंट्स हमें पूछते हैं कि मैम इंटरनेट पर तो सारा स्टडी मटेरियल अवेलेबल है, सो हम इस स्टडी मटेरियल को क्यों यूज करें। सो मैं आपको बता दूं, इंटरनेट पर तो बहुत ज्यादा स्टडी मटेरियल अवेलेबल होता है, बहुत से स्टूडेंट्स इंटरनेट से पढ़ते हैं और एग्जाम के वन और फाइव डेज पहले, वन वीक और फाइव डेज पहले हमें आकर पूछते हैं कि मैम मैंने तो, मुझे तो कुछ नहीं आता, अभी तो एग्जाम आ रहे हैं। सो, उन दिनों में भी हम हेल्प करते हैं बच्चों की, क्योंकि क्या होता है इंटरनेट से इतना ज़्यादा स्टडी मटेरियल हो जाता है कि आप कंफ्यूज हो जाता है आपको क्या पढ़ना है एंड मोमेंट पर। आपको तब तो सब समझ में आने लगता है, लेकिन एंड मोमेंट पर आप बहुत कंफ्यूज हो जाते हो।
सो, याद रखिएगा, आपको बहुत ज़्यादा भी नहीं पढ़ना है, बहुत कम भी नहीं पढ़ना है, आपको लिमिटेड, आपको जितनी प्रिपरेशन, आपका जितना सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग जितना आपको लगता है इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट ये हम आपको बताएंगे कि कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है, किस टॉपिक का वेटेज ज़्यादा है, याद रखिएगा उसी के बेसिस पर आपको प्रिपरेशन करनी है। सो, हमारे इस कोर्स को परचेस करने के लिए आपको स्क्रीन पर जो नंबर नजर आ रहा है इस पर आपको हमें व्हाट्सएप के थ्रू कांटेक्ट करना है, नॉर्मल कॉल नंबर पर नहीं लगेगा। आपको जल्द से जल्द हमारे इस कोर्स को परचेस कर प्रिपरेशन स्टार्ट करनी है। और आप हमारे ऐप के थ्रू भी स्टडी मटेरियल को एक्सेस कर सकते हो। सो ऐप को एक्सेस करने के लिंक मैंने आपके साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रखी है, जिससे कि आप वन क्लिक में ही सारे स्टडी मटेरियल को एक्सेस कर सकते हो। अब चलिए हम चलते हैं प्रोस्पेक्टस की तरफ, PDF की तरफ। जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रह गए थे उन्हें भी हम एक एक बार देख लेते हैं। अब जैसे कि यहाँ से हमने सिलेबस देख लिया था जो कि कॉमन है एक्सेप्ट लॉ। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रह गए थे इस PDF में हम उसे देख लेते हैं। अब जैसे कि मैंने आपको बता दिया सेक्शन ए के बारे में कि 50 मार्क्स का आपका सेक्शन ए होता है जिसमें 50 क्वेश्चंस होते हैं Research Methodology से रिलेटेड। अब सेक्शन बी का भी उसी तरीके से होता है जो कि आपके सब्जेक्ट से स्पेसिफिक होता है, यानी जिस भी सब्जेक्ट में आप पीएचडी कर रहे हो, Hindi, English, Urdu, mathematics, biology, botany, जिस भी सब्जेक्ट में आप कर रहे हो पीएचडी उससे रिलेटेड आपका सेक्शन बी होता है। मैंने आपके साथ सिलेबस के लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रखी है, आप डायरेक्टली वहां से भी सिलेबस के लिंक को एक्सेस कर सकते हो और आपका पर्टिकुलर सब्जेक्ट का सिलेबस देख सकते हो। अब यहाँ पर मैंने आपको पेपर पैटर्न बता दिया, आपको बता दिया क्वालिफाइंग मार्क्स कितने हैं कि आपको मिनिमम 50% मार्क्स स्कोर करना है, और अगर जो candidate S C S T category में बिलोंग करते हैं उनको मिनिमम 45% मार्क्स स्कोर करने हैं इस एंट्रेंस एग्जामिनेशन को क्वालिफाई करने के लिए। अब यहाँ पर उन्होंने बता रखा है एलोकेशन ऑफ रिसर्च, रिसर्च का वर्क किस तरीके से आपका होगा, ये सारा आपका ना, और आपका एंट्रेंस टेस्ट के बाद जब आप पीएचडी में आपका एडमिशन मिलता है उसके बाद ये सारी चीजें आपको यूज में आएंगी कि आपका रिसर्च का वर्क किस तरीके से होना चाहिए। सारे इंस्ट्रक्शंस आप यहाँ से एक बारी रीड कर लीजिएगा। अब यहाँ पर उन्होंने सीट्स बता रखा है डिफरेंट डिफरेंट फैकल्टीज में कितने सीट्स अवेलेबल है, जैसे faculty of arts, social science and commerce, आप यहाँ से देख लीजिए, social work, physical education, commerce, economics, यहाँ से इन सारे सीट्स को आप एक बार ही देख लीजिएगा। जैसे फैकल्टी ऑफ साइंस में केमिस्ट्री, बॉटनी, केमिस्ट्री में 8 सीट्स, बायोटेक्नोलॉजी में 18, माइक्रोबायोलॉजी में 6, उसी तरीके से हर एक, उसी तरीके से आप हर एक फैकल्टी की सीट्स देख लीजिएगा। और टोटल सीट्स यहाँ पर 377 सीट्स अवेलेबल है। देन नीचे यहाँ पर उन्होंने स्केड्यूल फिर से आपके साथ बता रखा है कि स्केड्यूल किस तरीके से होने वाला है। मैंने यहाँ पर स्टार्टिंग में ही आपके साथ सारा स्केड्यूल बता रखा है, आपको इंपॉर्टेंट डेट्स जो है पीएचडी प्रोग्राम के लिए बता रखा था। अब यहाँ पर उन्होंने फीस स्ट्रक्चर बता रखा है for Indian students and for foreign students. So Indian students के लिए फीस स्ट्रक्चर यहाँ पर उन्होंने बता रखा है, एलिजिबिलिटी फी और लाइब्रेरी फी और प्रोफेशनल कोर्स फी। सो आपको यहाँ से सारी आपकी फी स्ट्रक्चर देख लेनी है। सो यही था, सारे इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस मैंने आपको बता दी हूँ। अब जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया था कि एग्जेम्प्टेड कैटेगरी में जो स्टूडेंट्स बिलोंग करते हैं आ, उनकी जो फी है एप्लीकेशन फ़ी वो फिफ्टीन हंड्रेड होने वाली है। लेकिन एग्जेम्प्टेड कैटेगरी में कौन से स्टूडेंट्स बिलोंग करेंगे वो यहाँ पर लिखा है इन्होंने। सो, याद रखिएगा एग्जेम्प्टेड कैटेगरी में जिन कैंडिडेट्स ने यूजीसी नेट, यूजीसी सीएसआईआर, जिनका गेट एग्जाम क्वालिफाइड है, जो स्लेट एग्जाम क्वालिफाइड है, जो जी पैट जिनका क्वालिफाइड है, जिनके पास टीचर फेलोशिप है, तो ये सारे जो स्टूडेंट्स हैं, ये सारे कैंडिडेट्स एंट्रेंस एग्जामिनेशन से एग्जेम्प्टेड कैटेगरी में बिलोंग करेंगे, यानी उनको एंट्रेंस एग्जामिनेशन बेसिकली नहीं देना होगा, याद रखिएगा। लेकिन इनको इंटरव्यू के लिए अपीयर होना होगा। ओके, आपका इंटरव्यू के लिए आपको अपीयर होना होगा और आपकी याद रखिएगा रजिस्ट्रेशन फी फिफ्टीन हंड्रेड है। अब यहाँ पर उन्होंने बता रखा है अगर आप एप्लीकेशन फॉर्म में कुछ भी रॉन्ग इन्फॉर्मेशन फिलअप करते हो, एलिजिबिलिटी आप देख करना चाहते हो, तो आपका डायरेक्टली आपका एप्लीकेशन फॉर्म कैंसिल कर, कर दिया जाएगा ऑटोमेटिकली। देन यहाँ पर इन्होंने बताया फिफ्टीन परसेंट जो सीट्स है ये एनआरआई स्टूडेंट्स के लिए ये अलॉट करेंगे। ओके, तो इस तरीके से उन्होंने बताया duration of PhD minimum duration होगा आपका थ्री इयर्स और मैक्सिमम सिक्स इयर्स ड्यूरेशन होने वाला है। सो ये सारी जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें हैं मैंने आपके साथ यहाँ पर शेयर कर रखी हूँ, सारा सब कुछ मैंने आपको यहाँ पर बता रखी हूँ। जैसे कि यहाँ पर आप आ रहे हो पेज नंबर सेवनटीन पर मैंने आपको बता दिया आपका प्रोसीजर क्या होने वाला है एडमिशन का, कि आपका एंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट करवाया जाएगा और एंट्रेंस टेस्ट आपका दो पार्ट्स में डिवाइडेड होता है, section A and section B. यानी फर्स्ट सेक्शन कॉमन होता है हर एक कैंडिडेट्स के लिए जिसमें 50 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं Research Methodology से रिलेटेड, एंड सेक्शन बी में 50 for your subject specific. So मैं आपको बता दूं कि आपकी जो सेक्शन वन होता है जो कि Research Methodology होता है, हर एक कैंडिडेट्स के लिए कॉमन होता है, आ, उसके लिए हम आपको फुल कंप्लीट कोर्स प्रोवाइड करते हैं जिसमें नोट्स मिलते हैं आपको सिंपल लैंग्वेज में, video lectures, mock test, practice MCQs, PDF. So कई स्टूडेंट्स का हमें फीडबैक आता है कि हमारे इसी कंटेंट से उनको एग्जाम में थर्टी टू फोर्टी डायरेक्टली क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। सो याद रखिएगा आपको जल्द से जल्द हमारे इस कोर्स को परचेस कर आपकी प्रिपरेशन को स्टार्ट करनी है। सो आपको इस नंबर पर हमें व्हाट्सएप के थ्रू कॉन्टैक्ट करना है इस कोर्स को परचेस करने के लिए, और आप हमारे ऐप के थ्रू भी स्टडी मटेरियल को एक्सेस कर सकते हो। सो आई होप कि आपके सारे जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है आपके सारे क्लियर हो गए, और अगर आपको कुछ क्वेरीज है, आपके कुछ क्वेश्चन हैं, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। So that's it and thank you for watching this video.